हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत वेलकम करती हूँ आप सबका। तो आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए maggi की ये बहुत ही चटपटी रेसिपी। तो रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। इसके लिए मैंने तीन बड़े चम्मच तेल लिया है एक पैन में और तेल को गर्म कर रही हूँ। इसमें मैं बारीक चॉप किया हुआ हरी मिर्च और लहसुन को डाल रही हूँ और कम से कम 15 सेकंड तक इसे हम लोग फ्राई कर लेंगे इस तरह से। फ्राई हो जाने के बाद इसमें काश्मीरी रेड चिली पाउडर एक चौथाई छोटी चम्मच और एक चौथाई छोटी चम्मच धनिया पाउडर इसमें डाल रही हूँ। मसालों को बस थोड़ा सा भून लेना है हमें, कम से कम चार सेकंड, और उसके बाद एक प्याज काट करके इसमें डाल दिया है और प्याज को भी हम लोग हल्का सा फ्राई कर लेंगे कम से कम तीन मिनट तक। तीन मिनट तक प्याज जो है वो फ्राई हो चुका है और इसमें एक छोटे साइज़ का टमाटर और थोड़ी सी मैं हरी मटर ऐड कर रही हूँ इसमें। अब इसे हमें पकाना है तो उससे पहले इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक डालकर इसे मिला लेंगे और इसे ढक करके लो फ्लेम में पकने देंगे। तो ये पक चुका है फ्रेंड्स, लो फ्लेम में ढक करके थोड़ी देर में ही पक गया है ये। तो इसमें पानी डाल दे रही हूँ मैं, एक कप पानी ली हूँ, मुझे एक पैकेट maggi बनाना है। तो थोड़ा सा पानी मैं बचा के रखी हूँ और कुछ पानी डाल दिया है। पानी को डाल के गर्म कर लेंगे और उसके बाद इसमें maggi नूडल को डाल मैंने इसे आधा आधा तोड़ दिया है। अब maggi के मसाले को इसमें डाल रही हूँ और इसे मिला देंगे अच्छे से और बचा हुआ पानी इसमें डाल करके अब इसे हम लोग ढक करके पकाएंगे। पकाना स्टार्ट करती हूँ। चलिए देख लेते हैं maggi हमारी बनी कि नहीं। तो maggi में तो अभी पानी है तो इसे हम लोग अभी खोल के ही पकाएंगे। अब तो चलाते हुए पकाएंगे इसे। और ये देखिए हमारी maggi पक के तैयार हो गई है। बहुत ही टेस्टी ये maggi बनती है फ्रेंड्स। तो इस maggirecipe को आप ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है। तो अगर आपको रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाएगी। तो मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में फिर से नई रेसिपी के साथ। Thank you.